हेलो दोस्तों, आज हम आप आपके लिए लेकर आ गए यूनिट Measurement, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, उसके MCQ जिससे आप खुद को टेस्ट कर पाएंगे और आपको अपना स्कोर comment करना है कि आप 5 में से कितने आपने क्वेश्चन सही किए। तो दोस्तों क्वेश्चन 1 है, the magnitude of any physical quantity. A depends on the method of measurement, B does not depend on the method of measurement, C in more in the SI system than in the CGS system, fourth is directly proportional to the fundamental units, for example mass, length and time. तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपको मिलेंगे तो दोस्तों आपको 10 सेकंड्स मिलेंगे, जिनमें आपको अपना आंसर comment करना है और उसके बाद ही आप सॉल्यूशन देखेंगे। तो दोस्तों टाइम समाप्त हो चुका है और इसका आंसर है does not depend on the method of measurement. कोई भी फिजिकल क्वांटिटी का जो अमाउंट है वो फिक्स होता है किसी भी यूनिट में। तो दोस्तों newton second is the unit of velocity, angular momentum, momentum या फिर एनर्जी। तो ये है क्वेश्चन 2, PMT 2 1984 में ये पूछा गया है, तो ये इसका भी आंसर आपको comment करना है सबसे पहले। तो दोस्तों आपका टाइम समाप्त हो चुका है और इसका आंसर दोस्तों मोमेंटम की एक यूनिट है न्यूटन सेकंड, ये आपको या, याद रखना है। तो ये, ये जो क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन 3, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Which of the following is not represented in correct unit? A stress upon strain newton per metre square, B surface tension newton per metre, C energy KG metre per second, four pressure newton per metre square. तो दोस्तों इन तो इस क्वेश्चन का आंसर भी आपको comment करना है और आपको ट्राई करना है। तो दोस्तों क्वेश्चन का आंसर मैं, मैं आपको बताऊंगा, पहले आप ट्राई कर लें। तो दोस्तों समय समाप्त हो चुका है और इसका आंसर है दोस्तों एनर्जी केजी मीटर पर सेकेंड। दोस्तों ये किसकी यूनिट है आपको नीचे comment करना है। क्वेश्चन 4 है दोस्तों, 1 nanometre is equal to A ten की पावर 9 मिलीमीटर, बी टेन की power minus six centimetre, C ten की पावर माइनस सेवन सेंटीमीटर या फिर दोस्तों डी टेन की पावर 9 सेंटीमीटर। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है जो आपको ट्राई करना है और अपना आंसर पहले comment कर देना है और श्योरिटी के लिए और क्लैरिटी के लिए। तो आपको मिलते हैं 10 सेकेंड्स। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर है सी टेन की पावर माइनस सेवन सेंटीमीटर होता है 1 नैनोमीटर के इक्वल। क्वेश्चन 5 है दोस्तों, a suitable unit for gravitational constant is A K G metre per second, B newton metre per second, C newton metre square per K G square, fourth K G metre per second. तो दोस्तों इस क्वेश्चन को भी आपको ट्राई करना है जिससे आप अपने कंसेप्ट को और अच्छी तरीके से अप्लाई कर सकें। तो दोस्तों समय समाप्त हो चुका है और आज के लास्ट क्वेश्चन का आंसर है तो दोस्तों न्यूटन मीटर स्क्वायर पर केजी स्क्वायर। तो दोस्तों थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। आप रिलेटेड वीडियो में इससे रिलेटेड और भी वीडियो देख सक-, सकते हैं जिसके आपके जो कंसेप्ट है Physics केमिस्ट्री बायोलॉजी के और भी स्ट्रॉन्ग है। मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में। Thanks for watching.